Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 15। The ratio between the radius of the base and the height of a cylinder is two is to three. तो एक Cylinder के बेस का जो radius होता है और जो हाइट होता है उन दोनों के बीच में ratio दे दिया है टू इज टू थ्री। कह रहा है कि find the total surface area of the cylinder. अब Cylinder का टोटल Surface Area निकालना है, मीन्स निकालना है आपको two pi r in bracket h plus r if its volume is 1617 centimetre cube. Okay, मतलब volume दे दिया है। तो यहाँ पर जो ratio दिया हुआ है, यहाँ से आप जो है एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं बेस का और हाइट का। क्या करना होगा, बस एक वेरिएबल x से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इस 2 में और 3 में, तो आप एग्जैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं radius और हाइट का। ठीक है, तो हम यहाँ पर पहले निकाल लेते हैं radius और हाइट, या फिर मान लेते हैं, सपोज कर लेते हैं। तो let, let the radius, radius of the base, base of the cylinder, cylinder is equal to 2x। देखिए हमने क्या किया, एक वेरिएबल x से मल्टीप्लाई किया है and the height of the cylinder is equal to 3x। ठीक है, अब यहां पर लिखना पड़ेगा आपको कि where, where x क्या है, x is a variable, variable और इसी, इसी वेरिएबल, इसी को हम लोग बोलते हैं एक कॉमन फैक्टर। हम बोल सकते हैं कि this is a common factor. ठीक है, कॉमन फैक्टर क्यों मैं बोल रहा हूं, क्योंकि हम जब ratio निकालते हैं तो आप ये जानते होंगे कि क्यों मैं बोल रहा हूं कॉमन फैक्टर, क्योंकि ratio जब निकालते हैं तो कुछ कॉमन फैक्टर कट जाता है उन दो क्वांटिटीज में से जिनका हम निकाल रहे होते हैं, अ, कॉमन, अ, ratio. ठीक है, मतलब कि दो क्वांटिटीज के यदि ratio निकालेंगे तो कुछ कॉमन फैक्टर कैंसिल हो जाएगा और उसी को हम x मान करके हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाती है ये। तो हम ये टू एक्स यूनिट्स लिख सकते हैं या फिर सेंटीमीटर लिख सकते हैं, इतना सेंटीमीटर और थ्री एक्स सेंटीमीटर, मैंने दोनों का यूनिट हम सेंटीमीटर ले लिए क्योंकि यहाँ पे सेंटीमीटर में दिया हुआ है volume इसलिए। ओके, तो जैसा मतलब कुछ दिया रहेगा कोई यूनिट उसी में आप मान लेंगे ये, तो हमने यहाँ पर सेंटीमीटर में मान लिया। अब सिंस दिया हुआ है volume of the cylinder, given volume of the cylinder is equal to दिया हुआ है one thousand six hundred seventeen centimetre cube. Formula लगा दीजिए यहाँ पर, इट इम्प्लाइज आपको मिलेगा pi r square h is equal to one thousand six hundred seventeen. Unit को अभी ड्रॉप कर लेते हैं, अभी इसका यूज करना नहीं है। तो पाई की वैल्यू लिख दीजिए यहाँ पर ट्वेंटी टू बाई सेवन, क्योंकि यहाँ पर कुछ और वैल्यू पाई का नहीं दिया हुआ है। आर की वैल्यू क्या यूज करेंगे आप, ये यूज करेंगे आर की वैल्यू टू एक्स का होल स्क्वायर इंटू हाइट है आपकी three x is equal to one thousand six hundred seventeen. अब यहाँ से आप फाइंड करेंगे एक्स की वैल्यू, तो यहाँ पर पहले एक्सपेंड कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा twenty two by seven multiplied by ये हो जाएगा four x square into three x equal to one thousand six hundred seventeen. यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर एक्स स्क्वायर और एक्स मल्टीप्लाई होकर क्या मिल जाएगा, एक्स क्यूब, और यहाँ पर जो नंबर्स हैं उनको हम ट्रांसपोज कर देंगे राइट हैंड साइड में। मीन्स यहाँ पर हम लिख सकते हैं इस तरीके से कि twenty two multiplied by four, four into three क्या हो जाएगा बताइए, फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। तो हम यहाँ लिख देंगे directly twenty two into twelve upon seven और इंटू एक्स क्यूब हो जाएगा, ठीक है। X, x square into x to the power one है, दोनों का पावर जो है ऐड हो जाता है, तो एक्स क्यूब हो जाएगा, इसको हो जाएगा सिक्सटीन सेवनटीन। अब यहाँ पर हम एक्स क्यूब की वैल्यू निकाल लेंगे, तो एक्स क्यूब इक्वल टू हो जाएगा, और इस पूरे नंबर को ट्रांसपोज करेंगे तो जो डिनोमिनेटर में रहेगा उसे मल्टीप्लाई करेंगे और जो न्यूमरेटर में रहेगा उसे डिवाइड करेंगे, मतलब मिल जाएगा one six one seven multiplied by seven whole divided by twenty two multiplied by twelve. अब यहाँ ऊपर नीचे हम कैंसिल आउट करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हम इलेवन से कैंसिल आउट करते हैं पहले, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, इलेवन से कटेगा कितना आएगा, इलेवन हो जाए इलेवन, कितना बचा फाइव बचा, तो इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, इलेवन फाइव जा फिफ्टी, अच्छा रुकिए, इलेवन जा इलेवन कितना बचा फाइव बचा, फिफ्टी वन हो गया, तो इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर पर जाएगा तो फिफ्टी वन बचा था ना, फिफ्टी वन से फोर्टी फोर जाएगा तो मिलेगा आपको, अ, सिक्स और one seven, okay seventy seven फिर से आ गया, तो इलेवन सेवन जा सेवेंटी सेवन, राइट, तो वन फोर सेवन आ गया। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर हमें कैंसिल आउट करना नहीं, हाँ थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व और ये थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री फोर जा ट्वेल्व एंड टू बचा ट्वेंटी सेवन एंड थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, ओके, मतलब कि ये फाइनली मिल जाएगा फोर्टी नाइन इंटू सेवन, मतलब मिल गया हमें forty nine multiplied by seven, sorry seven whole upon, ये मिल जाएगा टू इंटू, ये मिला two into four means eight, okay. अब यहाँ पर देखिए मल्टीप्लाई मत करिएगा क्योंकि यहाँ पर फैक्टराइज ही करना है फाइनली, क्योंकि हमें एक्स क्यूब की वैल्यू निकालना है, एक्स की वैल्यू निकालना है यहाँ पर, तो बोथ साइड्स में क्या करिए क्यूब रूट ले लीजिए, तो यहाँ पर आ जाएगा एक्स क्यूब रूट लेने पर, और यहाँ मिल जाएगा आपको cube root of, cube root of three power cube root of क्या हो जाएगा फोर Nine into seven whole upon eight. अब यहाँ पर क्या करिए, फैक्टराइज कर दीजिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को। यहाँ पे क्यूब रूट रहेगा और यहाँ पर देखिए फोर्टी नाइन को लिख सकते हैं seven multiplied by seven into seven whole upon eight का लिख सकते हैं two into two into two. अब जो है इसमें से क्यूब, क्यूब रूट में से बाहर निकालना पड़ेगा नंबर्स को। यहाँ देखिए तीन का पावर यहाँ बन रहा है तो सेवन निकल जाएगा अपान, यहाँ पे तीन का पावर बन रहा है तो टू निकल जाएगा। तो कहने का मतलब कि सेवन बाई टू हो जाएगा बाहर और ये एक्स की वैल्यू आ जाएगी सेवन बाई टू। यही आपका वेरिएबल है एक्स की वैल्यू। अब फाइंड करना है क्या, Surface Area निकालना है, total surface area, total surface area of the cylinder. तो इसके लिए हाइट पता होना चाहिए। तो हाइट पहले यहाँ पर देखिए रेडियस और हाइट दोनों निकालेंगे यहाँ से, तो इसलिए पहले यहाँ पर लिख लेंगे radius, radius of base, ये हो जाएगा two times x, means two times, देखिए ये टू टाइम्स एक्स यही किया हम, तो एक्स की वैल्यू है सेवन पॉइंट टू, टू से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ मिल जाएगा सेवन सेंटीमीटर, ठीक है। और height, height of cylinder equal to क्या हो जाएगा, three times x means three times seven by two means मिल जाएगा ट्वेंटी वन, ये थ्री सेवन क्या हो जाएगा twenty one upon two centimetre. अब हमें मिल गया रेडियस और हाइट। अब यहाँ से फाइंड कर सकते हैं क्या, टोटल Surface Area. तो यहाँ फाइंड कर लेते हैं हम टोटल Surface Area, ठीक है। लिख सकते हैं कि so total surface area is equal to two pi r in bracket r plus h या फिर एच प्लस आर लिखते हैं, सेम कंडीशन है यहाँ पर। टू इंटू पाई की वैल्यू हो जाएगी twenty two by seven into R की वैल्यू कितना है, यहाँ पर रेडियस हमने निकाला है सेवन सेंटीमीटर, ले लेंगे सेवन, और यहाँ पर रहेगा रेडियस सेवन और एच कितना है ट्वेंटी वन अपॉन टू, यहाँ रहेगा twenty one upon two, right. अब यहाँ देखिए सेवन से सेवन से सेवन और सेवन कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे मिलेगा फोर्टी फोर, ये टू इंटू ट्वेंटी टू हो जाएगा फोर्टी फोर, और इन ब्रैकेट यहाँ सॉल्व करिए तो देखिए यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे ऐसे ऐसे, तो सेवन टू फोर्टीन, फोर्टीन प्लस twenty one upon two, मतलब यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, अपान वन करके एलसीएम टू लेकर के सॉल्व करेंगे तो इतना आएगा। अब यहाँ पर ये टू से कैंसिल आउट कर सकते हैं, टू अंदर टू और एक हो जाएगा ट्वेंटी टू, मतलब मिल जाएगा twenty two multiplied by this much, कितना आएगा ये देखिए वन और फोर कितना हो जाएगा फाइव, और टू और one three, means twenty two into thirty five. तो मल्टीप्लाई कर लेते हैं थर्टी फाइव में ट्वेंटी टू से, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे क्या मिलेगा फाइव टू टेन का जीरो वन कैरी ओवर, और यहाँ करेंगे फाइव टू टेन थ्री टू सिक्स सिक्सटीन और वन सेवनटीन का seven one carry over, and three to six one seven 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 zero, means ये आ गया seven hundred seventy centimetre square. This is the total surface area of the given cylinder. Thank you so much for watching. Bye.